नमस्कार, मैं डॉक्टर अतुल मिश्रा। आज हम लोग भारतीय दर्शन के आस्तिक संप्रदाय सांख्य दर्शन पर बातचीत करने जा रहे हैं। अब विकासवाद को समझने के लिए बहुत आसान सा है कि जैसा कि सांख्य दर्शन मानता है, उसके दो तत्व हैं, एक पुरुष है और प्रकृति है। पुरुष चेतन है और पुरुष चेतन है, साथ में निष्क्रिय है। प्रकृति जो है वो अचेतन है लेकिन सक्रिय है। ये दोनों आपस में मिलते हैं। आपस में ये क्यों मिल रहे हैं, इस, इस, इसकी तार्किक व्याख्या करने के लिए सांख्य दर्शन तीन तरह की बातों करते हैं। देखिए, रोचक बात यहाँ बता दें कि सांख्य के दर्शन में ईश्वर की कोई भूमिका नहीं है। सांख्य आस्तिक संप्रदाय होते हुए भी निरीश्वरवादी संप्रदाय है। इसलिए यहाँ पर जब आस्तिक संप्रदाय कहा जाता है, इसका मतलब ईश्वर को मानना या ना मानना नहीं है, बल्कि जो आस्तिक संप्रदाय है उसका आधार ये है जो रूढ़िगत परंपरा को मान रहा हो, जो वेद उपनिषदों से सहमत हो, उसे हम लोग आस्तिक संप्रदाय कहते हैं। तो पुरुष और प्रकृति तीन तरह की व्याख्याएं मिलती हैं। एक होता है कि कह सकते हैं प्रकृति को हम लोग इस तरह से अगर परिभाषित करें तो वो संयोग, संयोगाभास हो रहा है और कहीं-कहीं सन्निधि का उल्लेख है, जो भी हो। तो इसमें हम लोग देखते हैं कि प्रकृति है, पुरुष है, प्रकृति है, प्रकृति में मिलन हुआ उसके, और, और प्रकृति में तीन गुण माने जाते हैं। इन तीनों सत्व तम रज, ये प्रकृति के तीन गुण अपनी साम्यावस्था में रहते हैं। पुरुष के संयोग से या संपर्क में आने से उनकी साम्यावस्था भंग होती है, और जैसी साम्यावस्था भंग होती है तो विकास शुरू होता है। महत, महत पहला तत्व होता, उत्पन्न होता है, फिर उसके बाद अहंकार का जन्म होता है। अहम भाव, अहंकार का मतलब होता है मैं की उत्पत्ति होती है। तो महत मतलब होता है, तो महत मतलब बुद्धि कहा गया है। पुरुष जो कि प्रकृति से अलग है, पुरुष जो कि आद तत्व है, पुरुष जो अभौतिक है, लेकिन शरीर से संयुक्त होने का उसमें अहम भाव आता है, महत वो अपने को कर्ता मानने लगता है। बड़ा अच्छा उसमें उसको योग दर्शन में इसको बाद में व्याख्यायित किया गया, इसका जो काउंटर पार्ट है योग, उसमें कहा गया है कि, और इसको सांग मानता है कि जैसे आग, लोहे में आग लग जाए तो लोहे में अगर आग लगी हुई है तो आग का जो गोला है, जब आग जलती रहती है तो आग का जो लोहे का गोला स्वयं आग जैसा नजर आता है, उसी तरह अब आत्मा इस शरीर से अलग होते हुए भी स्वयं को शरीर से संयुक्त होती है। तो अहंकार, फिर उससे मन की उत्पत्ति होती है। तो मन, इसे उभय लिंग कहा जाता है, मतलब ये भौतिक भी है और आंतरिक और बाह्य दोनों इंद्रिय पर। इस मन से पांच ज्ञानेंद्रियां, पंच कर्मेंद्रियां और पंच तन्मात्रा का विकास होता है। तो देखा जाए तो क्रम में क्या है, पहले मन है, मन से पांच कर्मेंद्रियां मिली हैं, पांच ज्ञानेंद्रियां, आँख, कान, नाक और जीवा और त्वचा का विकास होता है। हम सबको पता है, हमें जो भी नॉलेज प्राप्त होती है वो नॉलेज कैसे होती है, तो हम आँखों से देखते हैं, कान से सुनते हैं, नाक से सूंघते हैं और जीवा से तो स्वाद मिलता है त्वचा में। आज बहुत ठंड है, इसकी जानकारी त्वचा से होती है। महक के महक है, कोई चीज़ सुख महक आ रही है, बदबू है कि सेंट है क्या, जी सॉरी वो नाक से आती है। जीवा से हम स्वाद सकते हैं, कान सुनते हैं, आँख से। तो ये पांचों तत्व मिलकर ज्ञान, पांच ज्ञान, पांच कर्मेंद्रियाँ, वाक, पाणि, पाद, पा, पायु, ये पायु और उपस्थ। तो ये पायु है, तो पायु और उपस्थ, तो ये पांच तरह की कर्मेंद्रियां बनी हुई हैं। जिस पांच तरह के हम काम करते हैं, इस तरह की पांच कर्मेंद्रियां हम लोगों के पास भाई, ठीक। और फिर इसी आधार पर फिर आता है पांच तन्मात्रा कि भाई रूप, शब्द, गंध, रसना और स्पर्श, ये अलग अलग पांच जो है वो तत्वों के बारे में हम लोग कहते हैं। पांच तन्मात्रा ये सूक्ष्म तत्व है, इन सूक्ष्म तत्वों से सृष्टि का विकास क्रम है और अंत में पंच महाभूत के आता है। और इसको संक्षेप में कर लें कि रूप, शब्द, गंध, रसना, स्पर्श है और बाद में पंच महाभूत का इस्तेमाल पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश का विकास हो जा रहा है। तो इस पंच महाभूत तो होता है। यहाँ जरूरी नहीं कि क्रम का पालन किया जाए, ये क्रम में नहीं है यहाँ पर, तो क्योंकि क्रम देखा जाए तो गंध का संबंध पृथ्वी से है, ये अलग अलग है। फिर उसके बाद रूप का संबंध जो है वो अग्नि से है, शब्द का संबंध अगर आप देखेंगे तो ये अलग अलग रूपों में यहाँ पर दिखा प्रचलित होता है। तो ये पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, देखिए पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और आकाश, तो ये जो पांच तत्व इन्हीं इन्हें पंचभावत कहते हैं। पंचभूत इसी को, पंच महाभूत इन्हीं को ही कहा गया है, इसलिए ये अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। और इसको मैंने बताया ना कि इसको SANKHY दर्शन ने बाद में अगर पंच महाभूत, पंच तन्मात्रा से ही पंच महाभूत का विकास हो रहा है। अगर देखा जाए तो अब यहाँ पर देखिए ये पंच ज्ञानेंद्रियाँ हैं, पंच तन्मात्रा हैं और पंच महाभूत हैं। इनका आपस में से त्वचा है, स्पर्श है, ठीक। और स्पर्श किससे है? हम लोग वायु से, से तन्मात्रा विकास हो रहा है। अब यहाँ देखिए तो जीवा है तो रसना है तो जल है, फिर यहाँ पर देखिए नाक है तो गंध है तो पृथ्वी है, ठीक है, कान है तो शब्द है, ये आकाश है, आँख है तो रूप है, और जाहिर सी बात है फिर हम अग्नि को देख सकते हैं। इस तरह ये विकास होता है। यही पंच तत्व हैं। इन पंच तत्वों के आधार पर पूरी सृष्टि, यही इनका विकासवाद है। इसे प्रत्यय सर्ग और भौतिक सर्ग के तौर पर भी इसको समझते हैं। इस ये पूरा विकासवाद है और इस विकासवाद के आधार पर वो कहते हैं कि जब विकास पूरा हो जाता है तो जब साम्यावस्था भंग हुई थी, अगर हम इसको अलग से देखें, अब देखिए संबंध हुआ था, अब इसको एक बार रिवाइज कर लें पूरा। प्रकृति हम लोगों ने देखा था, मूल कारण सत्कारवाद आया, सत्कारवाद आया, पूर्व श्रेष्ठ विशेषताओं की जगह आई, तीन गुण फिर सर्ग आए। अब देखिए तीन गुण, तीन सर्ग कब आरंभ हुआ था? जब तीन गुणों की साम्यावस्था भंग हुई थी, और फिर इसी साम्यावस्था भंग होने के बाद विकासवाद संबंध हुआ, साम्यावस्था भंग हुई, विकासवाद आया, 25 तत्व, प्रत्यय स्वर्ग और भौतिक स्वर्ग, और सर्ग के बाद फिर यह विकास होता है और इसी विकास की प्रक्रिया में विकासवाद अपने अंतिम निष्कर्ष पर पहुंचता है। और फिर एक समय ऐसा आता है जब विकासवाद को अगर हम लोग देखें तो विकासवाद जब एक समय ऐसा आता है जब प्रलय अवस्था आती है। प्रलय किसे कहा जाता है? जब तीनों गुण अपनी साम्यावस्था में आते हैं तो उसे प्रलय कहा जाता है। और इसी प्रलय के आधार पर तीनों गुण अपने साम्यावस्था में आ गए, साम्यावस्था में फिर सूक्ष्म अवस्था में आ गए। जैसे जो थ्योरी आजकल साइंस की चल रही है कि बिग बैंग विश्व में ब्लैक होल में सब समाहित हो जाएंगे, जब तीनों गुण अपने साम्यावस्था आ जाते हैं तो प्रकृति में समाहित हो जाते हैं और इस सृष्टि का एक तरह से विनाश हो जाता है। तो इस तरह हम लोग इसे SANKHY DARSHAN को देखते हैं। अब आते हैं इसकी समीक्षा पर। ठीक, अब इसे हम लोग कंटिन्यू समीक्षा पर आ रहे हैं, हम लोग इसे कंटिन्यू कर रहे हैं। और आ, समीक्षा देखिए, हम लोगों ने चार सिद्धांत पढ़ा है। इन चार सिद्धांतों के आधार पर अब उसी क्रम में आलोचना है। आलोचना क्या है कि जैसे हम लोगों ने प्रकृति, पुरुष, संबंध और विकासवाद, यद्यपि हम लोगों ने इसके पहले ये भी पढ़ा है उनका सत्कारवाद, तो सत्कारवाद को दोबारा हम लोग जब न्याय दर्शन पढ़ते हैं तब भी चर्चा होती है। तो यहाँ समीक्षा में पहले सत्कारवाद आता है। सत्कारवाद की आलोचना, जो लोग असत्कारवादी हैं वो प्रकृति के सिद्धांत को सही नहीं मानते। उनका कहना है कि अगर हम ये मान लेंगे कि कार्य पहले से कारण में मौजूद है तो भैया दूध और दही में अंतर क्या हो गया? अगर दही पहले से दूध में मौजूद है तो अगर किसी को दही की आवश्यकता है तो वो दूध से काम नहीं चला पाता। इसलिए दूध अलग है, दही अलग है। इसलिए दही को पहले से अगर हम दूध में मानेंगे तो यह नियमों का उल्लंघन होगा। इसलिए जो असत्कारवादी हैं वो सत्कारवाद को, सिद्धांत को नहीं मानते। अब जहाँ तक प्रकृति की बात है, प्रकृति की जो विशेषताएं हैं उसको भी उन्होंने सही नहीं माना। एक तरफ आप प्रकृति को कहते हो प्रकृति प्रधान है, लेकिन दूसरी तरफ क्या कहते हो, प्रकृति जो है पुरुष के मोक्ष के लिए प्रयास करती है। प्रकृति निरपेक्ष है, लेकिन अपने उसको विकास के लिए हमेशा पुरुष की आवश्यकता होती है। इसलिए वो कहते हैं प्रकृति जो है, पहली बात तो ये अनुमान के द्वारा सिद्ध किया जा रहा है, हमारे पास उसके भी किसी भी तरह जानने का कोई कारण नहीं है प्रकृति का अस्तित्व है, क्योंकि हमारे अनुभव में सृष्टि आती है। दूसरा, जो विशेषताएं बताई गई हैं वह भी मान्य नहीं हैं। तो ये प्रकृति को लेकर संक्षेप में आलोचना होती है। दूसरी आलोचना पुरुष को लेकर होती है। पुरुष आत्मा, पहला तो यही तर्क है कि जो दार्शनिक पुरुष को मानते हैं, जो दार्शनिक मानते हैं कि पुरुष तत्व आत्मा होती है, वो पुरुष आत्मा को तर्क के सिद्ध करने का विरोध करते हैं। शंकराचार्य कहते हैं जिसके द्वारा हम सभी चीज़ों को सिद्ध करते हैं उसकी सिद्धि उसी से नहीं हो सकती। जैसे हम आँखों से पूरी दुनिया देखते हैं, लेकिन उसी आँख से स्वयं आँख नहीं दिखाई देती। तो आत्मा जो है वो स्वयं प्रकाश स्वरूप है, आत्मा को तर्क से सिद्ध नहीं किया जा सकता। अगर आप आत्मा को तर्क से सिद्ध कर रहे हो तो इसका मतलब है कि आत्मा जो है वह भौतिक हो जाएगी, जबकि आत्मा को तर्क तर्क जो है ये भौतिक जगत में है, व्यवहारिक जगत में है, आत्मा का संबंध पारमार्थिक जगत में है, इसलिए आत्मा को तर्क से सिद्ध नहीं किया जा सकता है। तो पुरुष की आलोचना आत्मा को तर्क सिद्ध करने के लिए है। पुरुष के जो आप एक तरह दुनिया में सबको माना जाता है, जो चेतन है वो सक्रिय है, <laughs> लेकिन आलोचक कहते हैं कि SANKHY DARSHAN एकमात्र ऐसा दर्शन है जो कहता है कि आत्मा जो है चेतन होने के बाद निष्क्रिय है। आत्मा जो है निष्क्रिय है लेकिन भोक्ता है। तो कहते हैं ये विरोधाभास उसके स्वरूप को लेकर है। आत्मा को तर्क से सिद्ध करना भी सही नहीं माना जाता है। फिर आता है, फिर बात आती तर्क से सिद्ध करने की आलोचना। अब देखिए अनेकता में रोचक बात क्या है, पुरुष की जो अनेकता सिद्ध कर रहे हैं वह एक तरफ आलोचक कहते हैं, इसको सरल से समझिए। अब देखिए आत्मा को पुरुष को सिद्ध करने के लिए उन्होंने क्या कहा था कि पूरी दुनिया में तीन गुण पाए जाते हैं, इन तीन गुणों जिसका का जो विरोधी है वह पुरुष है, आत्मा है। लेकिन अनेकता सिद्ध करने के लिए क्या कह रहे हैं कि किसी में सत्व गुण ज़्यादा है, किसी में तम गुण ज़्यादा है। इसका मतलब कि अब ये देखिए टेक्निकल गलती कर रहे हैं। पहली बात तो कह रहे हैं कि पुरुष इन तीन गुणों से अलग है, लेकिन जब आप पुरुष की अनेकता सिद्ध करनी हुई है तो ये गुणों के आधार पर सिद्ध कर रहे हैं, जो कि गलत है। इस तरह पुरुष की जो अनेकता सिद्ध कर रहे हैं उसमें भी समीक्षक जो है वो कुछ दिक्कतों को महसूस करते हैं। फाइनली जो संबंध, उसकी भी आलोचना होती है। संबंध में ये कहते हैं कि भाई आ, कि पहला जो है कि एक तरफ संबंध को अगर हम लोग देखें तो संबंध में एक तरफ पुरुष जो है वह चेतन है, निष्क्रिय है, और जो प्रकृति है वो अचेतन है, सक्रिय है, दोनों पास कैसे आएंगे? और दोनों अगर पास आ गए तो हमेशा सक्रिय रहेंगे। भाई भाई दोनों अगर पास आ गए तो अलग नहीं होंगे, अलग ना होने से हमेशा सक्रिय होंगे, हमेशा सक्रिय होंगे तो हमेशा विकास चलता होगा, तो प्रलय नहीं होगी, ना तो प्रलय होगी ना तो सर्ग होगा। तो इस तरह ये तो भाई दोनों आपस में पास में आ कैसे रहे हैं? ईश्वर है नहीं। अगर ईश्वर को मानते तो कौन इनको पास ला रहा है? अगर ईश्वर नहीं है तो इसका मतलब ये स्वतः सक्रिय हैं। अगर स्वतः सक्रिय हैं तो भाई हमेशा विकास चलता रहेगा और कभी भी प्रलय नहीं आएगा। अगर दूर हैं, अगर कहते हैं कि भाई अगर ईश्वर जो है, अगर दोनों बहुत दूर दूर हैं तब भी तब भी किसी भी तौर पे जो है विकास नहीं होगा, पास होगा तो हमेशा वो सक्रियता बनी रहेगी। इसका मतलब है संबंध की जो आलोचना होती है कि वास्तविक संबंध संभव, इससे बचने के लिए उन्होंने क्या किया, सन्निधि कहा कि वास्तव रूप में नज़दीक नहीं आते हैं बल्कि एक दूसरे को प्रभावित करते हैं दूर से ही, तो फिर वही समस्या खड़ी हो गई। सन्निधि भी सही नहीं है। अगर एक दूसरे के विपरीत हैं, दूर से एक दूसरे को प्रभावित कर रहे हैं तो यह सक्रिय रहेंगे, और सक्रिय रहेंगे तो हमेशा विकास की प्रक्रिया चलेंगे। और फाइनली इन दोनों से बचने के लिए SANKHY DARSHAN दर्शन जो है वो संयोगाभास का जिक्र कर रहा है। और इस संयोगाभास के जिक्र में वो कहते हैं कि वास्तव में नहीं होता बल्कि इसका आभास होता है। तो भले ही अपने लॉजिक से बचने के लिए करें, लेकिन हम लोग देखते हैं कि अगर आप आभास कह देंगे, अगर प्रकृति आभास हो गया, पुरुष आभास, दोनों का संयोग संयोगाभास है, तो पूरी सृष्टि प्रक्रिया, पूरा विकासवाद ही संभाव्य मात्र होगा, आभास मात्र होगा, जो कि इनके खुद के लॉजिकल तार्किक निष्कर्ष को कर देगा। और यही जो संबंध की आलोचना, यही विकासवाद पे भी लागू हो जाती है। अगर आप पूरे को आभास कह रहे हो तो पूरा विकासवाद ही आभास मात्र हो जाएगा। यद्यपि विकासवाद को लेकर रहते हैं ना कि प्रकृति और पुरुष दोनों अलग अलग हैं, और जब दोनों के मिलने से महत नामक बुद्धि का, वे महत महत मतलब बुद्धि का आविर्भाव होता है, तब कहते हैं सृष्टि प्रक्रिया शुरू होती। तो आलोचक कहते हैं कि भाई सृष्टि प्रक्रिया अगर महत नामक तत्व के आविर्भाव होने से शुरू होती है तो बिना विकास के कैसे महतत्व आया? महत्व तत्व आएगा तब पुरुष बंधन में आएगा, तब विकास शुरू होगा, ये मान्य नहीं है। इसका मतलब इसमें यह आलोचना होती है बिना विकासवाद शुरू हुए महत नामक बुद्धि का जो तत्व की व्याख्या ये नहीं कर पाते हैं। और इनके विकासवाद को ये माना जाता है कि ये विकासवाद में भी ऊपर की कमियां हैं, अगर पुरुष सिद्धांत में कमी है, प्रकृति सिद्धांत में कमी है, संबंध तार्किक नहीं है, तो इनका विकासवाद स्वतः ही अलग अलग तरीके से संकटग्रस्त हो जाता है या कह सकते हैं तार्किक विसंगतियों से ग्रस्त हो जाता है। कह सकते हैं फिर भी इसके तो हम लोग निष्कर्ष के तौर पर ये कह सकते हैं कि यद्यपि ये अपने VIKASHVAD को समझाने में सफल नहीं रहे, लेकिन फिर भी हम लोग ये कह सकते हैं कि प्रकृति के तत्व के तौर पर इन्होंने जो सिद्धांत दिया, जड़ तत्व से जो विकास की व्याख्या की, वह आज भी मान्य है और किसी न किसी रूप में जो भी दार्शनिक संप्रदाय आगे आ रहे हैं वो इसको स्वीकार कर रहे हैं। इवन कि यहाँ तक कि अद्वैत वेदांत न कहा जाता है कि अगर SANKHY दर्शन का संशोधित कर दिया जाए तो वो अद्वैत वेदांत के रूप में परिभाषित होता है। तो इस तरह SANKHY दर्शन शंकराचार्य के शब्दों में प्रधान मल्ल है, क्योंकि यह जो दार्शनिक संप्रदाय हमारे सामने आता है ये पूरे अन्य भारतीय आस्तिक और नास्तिक दोनों दार्शनिक संप्रदायों को दिशा देने का काम करता है। तो ये थी SANKHY दर्शन की तत्व मीमांसा। धन्यवाद।